नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल KaushalyaSDesiKitchen में हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे दूध वाला पीठा। इसे बनाना बेहद ही आसान है और ये बेहद ही टेस्टी बनता है। तो आप हमारा वीडियो अंत तक देखते रहिए कि कैसे हमें बनाना है दूध वाला पीठा। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए दूध फुल क्रीम एक लीटर, अरवा चावल तीन सौ ग्राम, पचास ग्राम मूंगफली, पचास ग्राम तिल, पचास ग्राम किशमिश, गुड़ डेढ़ सौ ग्राम। इसे हम छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। गड़ी दो कप कद्दूकस किया हुआ। इसके बाद हम लेंगे चावल को हमने दो से तीन बार धो लिया है। इसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे और दो से तीन घंटे के लिए इसे भीगने के लिए छोड़ देंगे। चावल हमारा फूल चुका है। तो अब हम इसे घर के अंदर ही एक कपड़े पर फैला देंगे। चावल का पानी सुखाना है, चावल नहीं सुखाना है। इसे हम फैला देंगे कि पानी सिर्फ सूख जाए। ये देखिए पानी सूख चुका है और चावल बिल्कुल खुला खुला सा हो चुका है। इसका हम फ्रेश और ताज़ा आटा तैयार कर लेंगे। आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। तो चलिए इसे हम डाल लेते हैं और इसको हम बारीकी से पीस लेते हैं। ढक्कन लगा देंगे। पिस चुका है एकदम सॉफ्ट आटा। अब हम एक छन्नी में डालकर चाल लेंगे। अच्छे से चालना है। दोस्तों, आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं। चाल लेते हैं। बचे हुए चावल को और हम पीस लेंगे जो हमने चाल कर रखा है। तो देखिए आटा तैयार हो चुका है। पहले हम मूंगफली को भून लेते हैं। इसे चलाते रहना है कि बिल्कुल कुरकुरा हो जाए। ये देखिए फट रहा है और छिलका भी हट रहा है। इसे हम ठंडा कर लेंगे और इसका छिलका हटा लेंगे। तिल को भी हम भून लेंगे।
इसे चलाते रहेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और सब में शेयर करें कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। इसे अच्छे से हमें चलाना है और भूनना है। दोस्तों, अगर आपने हमारा तिल का लड्डू बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तिल हमारा भूंजा चुका है, इसे भी एक प्लेट में डालकर ठंडा कर लेंगे। पानी डालेंगे तीन पाव और पानी में उबाल आने देंगे। पानी में जैसे ही उबाल आ जाए तब हम पीसे हुए चावल का आटा इसमें डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और चलाते जाएंगे, ये ढेला ढेला ना हो। इसे हमें चलाते रहना है और आटे को डालते रहना है। इसे हम लगातार चलाएंगे। और अभी हमने फ्लेम को लो कर दिया है। सारे आटे को पहले मिक्स कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा डालते और मिक्स करते जाएंगे हम। इसे लगातार चलाएंगे हम, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए पानी सारा सूख चुका है। अब सिर्फ हमने आटे को पकाएंगे। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच घी कि हमारे पेन में जो चिपक रहा है आटा वो बिल्कुल नहीं चिपकेगा और बहुत ही सॉफ्ट आटा हमारा तैयार होगा और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ये बहुत ही हेल्दी बनता है। ये देखिए पेन में से चारों तरफ से छूट चुका है, आटा हमारा इकट्ठा हो चुका है और ये देखिए बिल्कुल टाइट भी हो चुका है। देख सकते हैं आटे को हमने पका लिया इस तरह से। और ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट है ये। इसे हम ठंडा कर लेंगे एक प्लेट में निकाल कर। अब हम मूंगफली छिलका हटा लिया है और इसे हम दरदरा पीसेंगे। इसी में डाल देंगे तिल। दोनों को हल्का दरदरा पीसना है, बारीकी से नहीं पीसना है। ये देखिए बिल्कुल दरदरा है ये। अब एक प्लेट में इसे डाल लेंगे। एक चम्मच घी डालेंगे। घी जैसे ही गर्म हो जाए कद्दूकस किया हुआ नारियल हम डाल देंगे, गुड़ भी साथ में डाल देंगे। और ताव हमें बिल्कुल लो रखना है, नहीं तो गुड़ हमारा जल जाएगा। चलाते रहेंगे, देखेंगे कि धीरे धीरे गुड़ अपने आप ही पिघलने लगेगा। पानी हमें इसमें नहीं डालना है। ये देखिए गुड़ पिघल चुका है। इसी में किशमिश भी डाल देंगे, इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब हमने तिल और मूंगफली जो भूंज कर रखा था पीस कर, वो भी इसी में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम लगातार चलाकर मिक्स कर लेंगे। अभी हमने ताव बंद कर दिया है चूल्हे को और इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल मिक्स हो चुका है और इसे हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। देख सकते हैं प्लेट में डाल देते हैं। बहुत ही बढ़िया सा कलर आया है और बहुत ही अच्छी सी एक खुशबू निकल रही है इससे। तो चलिए अब हम इसे ठंडा होने देते हैं। अब हम दूध को डाल देते हैं गर्म होने के लिए। जब तक दूध गर्म हो तो उसके बाद हम आटे को थोड़ा गूंद लेते हैं। जैसे हम रोटी का आटा सानते हैं बिल्कुल उसी तरह इसे सान लेना है, मसल मसल कर। अगर आपको आटा चिपक रहा है तो आप हल्का सा घी हाथ में लगा सकते हैं। थोड़ा सा घी हमने रख लिया है और आटा सना चुका है। हाथों में लगाएंगे थोड़ा सा घी और एक लोई लेंगे। जैसे हम रोटी का लोई लेते हैं उसी तरह से इसे गोल कर लेंगे। गोल कर लिया हमने। अब बीच में हम गड्ढा बनाएंगे। ये देखिए इसी में हम डालेंगे एक चम्मच के अंदाज ये जो हमने तिल और मूंगफली का मिश्रण बना कर रखा है, और इसे हम आराम आराम से पैक करेंगे, ये कहीं से फूटे नहीं। ये देखिए अच्छे से इसे पैक करना है, नहीं तो दूध में जाते ही खुल जाएगा। एक बार सारे हम बना कर रख लेंगे जब तक हमारा दूध गर्म हो रहा है। हाथ में थोड़ा सा घी लगा लेंगे और लोई कर लेंगे। फिर से गड्ढा बना लेंगे बीच में।
ये देखिए बना लिया हमने। फिर से डालेंगे एक चम्मच और इसे फिर से पैक करेंगे आराम आराम से, ये फूटे नहीं। और इसे अच्छे से पैक करेंगे कि खुले भी नहीं। ये देखिए सारे हम इसी तरह से बना लेंगे। ये देखिए बन चुका है। दूध को चलाते रहेंगे, वो जले नहीं। दूध हमारा जैसे ही गाढ़ा हो जाए तब उसमें हम डालेंगे ये पीठा। दूध अभी हमारा गर्म भी हो चुका है और गाढ़ा भी हो चुका है। इसमें हम डाल देते हैं पीठा। ये हमने डाल दिया है आराम आराम से, और इसे चलाएंगे भी आराम आराम से, हड़बड़ा कर नहीं चलाना है। बीस मिनट तक पकाएंगे इसे। ढक्कन लगा दिया है और मीडियम फ्लेम हमने रखा है कि जले नहीं दूध। चला लेते हैं आराम आराम से, हड़बड़ा कर नहीं चलाना है। बहुत ही अच्छा से उबाल आ रहा है। अब यहाँ पर हमने लिया है चीनी दो कप और दो इलायची। चीनी डाल देंगे ऊपर से मिठास लाने के लिए। तो दूध हमारा मीठा हो चुका है। अब इलायची भी हम कूट कर डाल देंगे। बहुत ही बढ़िया सा एक फ्लेवर आएगा इलायची का और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ये हमने मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर बनाया है। ढक्कन लगा दिया है और ये देखिए बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। ये बनकर रेडी हो चुका है। अब देख सकते हैं पूरा गाढ़ा हो चुका है। इसे हम उतार लेंगे। अब बहुत ही टेस्टी बनता है ये और हेल्दी भी। ये देखिए बनकर रेडी हो चुका है। चलिए इसे अब हम परोसते हैं।
ये देखिए, झट से बनकर रेडी होने वाली रेसिपी। और मकर संक्रांति पीठा के बिना तो बिल्कुल अधूरा है। गर्मा गर्म इसे बनाइए और मकर संक्रांति में पूरे परिवार के साथ एंजॉय कीजिए और बनाकर खाकर टेस्ट कीजिए कि ये कैसा बनता है। ये देखिए, इसमें थोड़ा सा हम कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, इससे और भी ज़्यादा टेस्टी बन जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आए तो आप हमारे रेसिपी को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सब में शेयर करें और इस तरह से पीठा बनाकर अपने घर पे ट्राई करें। बेहद टेस्टी बनने वाली रेसिपी है और बहुत ही मज़े की लगती है खाने में।